जय माता दी। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों, माता रानी को समर्पित चैत्र नवरात्रि की शुरुआत इस बार 22 march दिन बुधवार से हो रही है। नवरात्रि के 9 दिन माँ आदिशक्ति दुर्गा को समर्पित होते हैं। नवरात्रि के दिनों में maa durga के 9 अलग-अलग स्वरूपों का पूजन किया जाता है। नवरात्रि के दिनों में माता रानी को अलग-अलग स्वरूप के हिसाब से अलग-अलग भोग और अलग-अलग पुष्प अर्पित किए जाते हैं। देवी भागवत पुराण के अनुसार नवरात्रि के पावन पर्व पर माता रानी अपने भक्तों के घर में विराजमान रहती हैं। ऐसे में हम सभी कोशिश करते हैं कि माता रानी को प्रसन्न कर उनकी कृपा प्राप्त कर सकें। माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए भक्त नवरात्रि के 9 दिनों में कलश स्थापना करते हैं, माता रानी की चौकी की स्थापना करते हैं, अखंड जोत जलाते हैं, दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं, व्रत और पूजन करते हैं। सभी भक्त माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए अलग-अलग उपाय करते हैं। माता रानी को प्रसन्न करने के लिए अलग-अलग वस्तुएं अर्पित करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें नवरात्रि के दौरान भूलकर भी माता रानी को अर्पित नहीं करनी चाहिए। अगर इन वस्तुओं को आप गलती से भी माता रानी को अर्पित करेंगे तो आपको व्रत और पूजन का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होगा। इसलिए माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए आपको यह जानना अति आवश्यक है कि कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जो माता रानी के पूजन में भूलकर भी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, इन वस्तुओं को जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट अवश्य ही करें, जिससे हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको फ्री में सबसे पहले मिल पाए। तो आइए दोस्तों जानते हैं कौन सी ऐसी वस्तुएं हैं जिन्हें माता रानी को भूलकर भी अर्पित नहीं करना चाहिए। दोस्तों, सबसे पहली वस्तु है नारियल। हिंदू धर्म में नारियल को समृद्धि, धन और शुभता और सम्मान का सूचक माना जाता है। नारियल को श्रीफल भी कहा जाता है। नारियल को सुख समृद्धि में वृद्धि करने वाला भी कहा जाता है। नारियल का हर मांगलिक कार्य में विशेष महत्व होता है। जैसा कि आप सभी भी जानते हैं कि माता रानी के कई मंदिरों में नारियल से बलि भी दी जाती है और माता रानी के पूजन में नारियल का इस्तेमाल हम सभी करते हैं। खासकर कलश की स्थापना, घट की स्थापना नारियल रखकर ही की जाती है। माता रानी के पूजन में हम नारियल इस्तेमाल करते समय कुछ गलतियां कर बैठते हैं।
दोस्तों, नारियल एक हरा नारियल आता है जिससे नारियल पानी पिया जाता है। एक होता है सूखा जटा वाला नारियल जिसके अंदर पानी नहीं होता। एक होता है जिस नारियल के अंदर पानी होता है और उस पर जटाएं भी होती हैं। और एक नारियल होता है जो बिल्कुल सूख जाता है, जो जिसमें जटाएं भी नहीं होती, जिसे गोला कहा जाता है। इसलिए यह जानना आवश्यक है कि माता रानी के पूजन में किस तरह का नारियल इस्तेमाल करें और कैसे इस्तेमाल करें। माता रानी के पूजन में सदैव पानी वाला, जटा वाला नारियल ही इस्तेमाल करें और नारियल पूर्ण होना चाहिए, यानी कि नारियल चटका हुआ या टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि पूर्ण नारियल ही पूर्णता का और पवित्रता का प्रतीक होता है। पूर्ण नारियल ही सुख समृद्धि का प्रतीक होता है। पूर्ण नारियल को ही श्रीफल यानी कि माँ लक्ष्मी का फल कहा जाता है। नवरात्रि में माता रानी के कलश घट की स्थापना करते समय भी सदैव साबुत जटा वाला पानी वाला नारियल ही कलश पर स्थापित करना चाहिए। साथ ही यह ध्यान रखना चाहिए कि माता रानी के जब आप कलश की स्थापना करते हैं तो नारियल को सदैव कलश के ऊपर लिटाकर रखें। माता रानी के घट की स्थापना करते समय कभी भी नारियल को खड़ा करके नहीं रखा जाता। नारियल को सदैव लिटाकर कलश के ऊपर रखना चाहिए। और लिटाते समय भी आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नारियल का जो मोटा हिस्सा है वह आपकी तरफ होना चाहिए और जो पॉइंटेड हिस्सा है वह दूसरी तरफ होना चाहिए। साथ ही नारियल को स्थापित करने से पहले आप नारियल को लाल कपड़े में लपेटकर उस पर मौली तीन बार लपेटें और फिर लाल चुनरी उड़ाकर ही आप नारियल को घट के ऊपर स्थापित करें। शास्त्रों के अनुसार कलश के ऊपर जब सही तरह से नारियल रखा जाता है, सही प्रकार का नारियल रखा जाता है, तभी व्रत और पूजन का पूर्ण फल प्राप्त होता है। यह भी ध्यान रखें कि महिलाएं माता रानी को नारियल अर्पित तो करें, लेकिन कभी भी माता रानी के सामने नारियल को तोड़ें नहीं, क्योंकि नारियल बीज रूप होता है और स्त्रियां बीज रूप से ही शिशु को जन्म देती हैं, इसलिए कभी भी महिलाओं को नारियल को नहीं तोड़ना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको ऋण संबंधी समस्या है, आप पर बहुत सारा कर्जा है, तो आप चमेली के तेल में सिंदूर मिलाकर उससे नारियल पर एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। अब इस नारियल को आप माता रानी के चरणों में अर्पित करें। फिर नवरात्रि के मंगलवार या शनिवार के दिन इसे ले जाकर आप हनुमान जी के चरणों में अर्पित कराएं। ऐसा करने से ऋण उतर जाता है और तत्काल लाभ होता है। धन संबंधी समस्या को दूर करने के लिए आप कुमकुम से नारियल पर स्वास्तिक बनाकर इस नारियल को माता रानी के चरणों में अर्पित करें। नवरात्रि में माता रानी के चरणों में इस नारियल को रखा रहने दें और नवरात्रि खत्म होने के बाद आप इस नारियल को अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। ऐसा करने से आर्थिक संकट दूर होता है और धन का लाभ होता है।
मनोकामना पूर्ण करने के लिए आप एक नारियल को लाल सूती कपड़े में लपेटकर माता रानी के चरणों में अर्पित करें और माता रानी से मनोकामना पूर्ण करने की प्रार्थना करें। फिर नवरात्रि के आखिरी दिन में आप इस नारियल को ले जाकर किसी शुद्ध बहते हुए जल के स्रोत में, यानी कि किसी नदी, नहर में बहा दें। ऐसा करने से माता रानी की कृपा से मनोकामना जल्द ही पूर्ण हो जाती है। दोस्तों, नारियल के बाद दूसरी वस्तु है लौंग। जी हाँ दोस्तों, लौंग का हम सभी माता रानी के पूजन में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन लौंग का इस्तेमाल करते समय हम एक बहुत बड़ी गलती कर बैठते हैं। हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि माता रानी को सदैव फूल वाली लौंग ही अर्पित करें। माता रानी के पूजन में सदैव फूल वाली लौंग का ही इस्तेमाल करें। जिस लौंग के ऊपर फूल नहीं हो या फिर जिस लौंग के पीछे एक्स्ट्रा लकड़ी की डंडी लगी हो, उसका आप माता रानी के पूजन में भूल कर भी इस्तेमाल ना करें। फूल वाली लौंग को ही पूर्ण माना जाता है और माता रानी के पूजन में कोई भी अपूर्ण वस्तु, कोई भी खराब वस्तु इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। इसलिए सदैव माता रानी के पूजन में फूल वाली लौंग का ही इस्तेमाल करें। नवरात्रि के दौरान अगर आप navdurga माँ को अलग अलग दिन के हिसाब से भोग नहीं लगा सकते तो आप रोजाना एक पान का पत्ता और दो साबुत फूल वाली लौंग माता रानी को अर्पित अवश्य ही करें। ऐसा करने से navdurga माँ की कृपा प्राप्त होती है। दोस्तों, टूटी हुई लौंग के अलावा माता रानी को कभी भी तुलसी के पत्ते अर्पित नहीं करने चाहिए। maa durga की पूजा में तुलसी पत्र का इस्तेमाल करना वर्जित माना जाता है। तुलसी पत्र के अलावा आंवला भी माता रानी को अर्पित नहीं करना चाहिए और दूर्वा भी माता रानी को अर्पित नहीं करनी चाहिए। दूर्वा भगवान श्री गणेश को अति प्रिय है। नवरात्रि में आप भगवान श्री गणेश को दूर्वा अर्पित कर सकते हैं। भगवान विष्णु जी को तुलसी के पत्ते अवश्य अर्पित कर सकते हैं, लेकिन माता रानी को भूलकर भी तुलसी के पत्ते या दूर्वा अर्पित ना करें। मदार और आग के फूल भी आप माता रानी को अर्पित ना करें। माता रानी को सदैव लाल रंग के फूल अर्पित करने चाहिए। लाल रंग के फूल माता रानी को अति प्रिय हैं। खासकर माता रानी को गुड़हल के फूल और कमल के फूल अति प्रिय हैं। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि घर में माता रानी की दो या तीन मूर्तियां या फोटो नहीं होनी चाहिए। इस बात का भी आप विशेष ध्यान रखें और माता रानी के पूजन में कोई भी खंडित चीज इस्तेमाल ना करें। खंडित चीज जैसे कि चटका हुआ या टूटा हुआ दीपक या फिर चटका हुआ कोई बर्तन। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि लोहे के और प्लास्टिक के बर्तन आप माता रानी के पूजन में इस्तेमाल ना करें। कई लोग बॉन चाइना के बर्तन पूजन में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ऐसा भूल कर भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि उन बर्तनों में हड्डियों का चूरा मिला होता है। तो ऐसे बर्तनों को भी माता रानी के पूजन से सदैव दूर रखें। साथ ही यह भी ध्यान रखें कि माता रानी को कभी भी अपवित्र स्थल पर उत्पन्न किए हुए अनखिले पुष्प यानी कि कलियां माता रानी को अर्पित ना करें। फूलों की पत्तियां तोड़कर भी आप माता रानी को अर्पित ना करें। माता रानी को जो पुष्प अर्पित कर रहे हैं उन्हें सूंघे नहीं, यानी कि सूंघे हुए पुष्प या फिर गिरे हुए पुष्प भी या फिर मुरझाए हुए पुष्प आप माता रानी को अर्पित ना करें। दूसरों के यहाँ से चुरा कर लाए हुए पुष्प या फिर अपवित्र वस्त्रों में रखकर लाए हुए पुष्प, जैसे कि पैंट की जेब इत्यादि जगह पर रखकर लाए हुए पुष्प भी आप माता रानी को अर्पित ना करें। ऐसे फूलों को चढ़ाने से माँ अप्रसन्न होती है और जातक को पूजा का फल प्राप्त नहीं होता। दोस्तों, नवरात्रि के पावन पर्व पर माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए आप इन सभी बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe, जय माता दी।